हमारे राजस्थान के मुख्यमंत्री श्रीमान अशोक गहलोत जी ने कहा था कि तुम मांगते मांगते थक जाओगे और मैं देते देते नहीं थकूंगा। राजस्थान में इस समय इतनी सारी भर्तियां निकली हुई हैं कि विद्यार्थी ये नहीं तय कर पा रहा है कि हमें तैयारी किसकी करनी चाहिए। अभी आरएस की भर्ती निकली हुई है, अब जूनियर अकाउंटेंट की भर्ती निकली हुई है, सफाई कर्मचारी की भर्ती निकली हुई है, संगणक की भर्ती जो कि अभी कर्मचारी चयन आयोग ने कल ही निकाली है। उसके बाद भी हम बात करें तो अभी भर्तियां निकली हुई है, असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्तियां निकली हुई है और आने वाले जो भी चुनावी साल है, क्योंकि चुनावी साल में काफ़ी सारी भर्तियां और आने वाली हैं, क्योंकि ये जो है चुनावी साल में भर्तियां काफ़ी सारी निकल जाएंगी, तो ताकि सभी बेरोजगारों को रोजगार प्राप्त हो सके। इसी क्रम में संगणक की भर्ती 2023 की जो संगणक की भर्ती है, इसमें पाँच सौ तिरासी पोस्टों की जो भर्ती है सरकार ने निकाल दी है। आपके राज्य कर्मचारी चयन बोर्ड जो है दुर्गापुरा पे जयपुर में, उसने भर्ती निकाल दी है और भर्ती निकाली है पाँच सौ तिरासी पदों की, संगणक कंप्यूटर की जो है आपके भर्ती निकाल दी है। तो इस भर्ती का में क्या है क्या नहीं है, कौन कौन सिलेबस, क्या क्या सिलेबस है, कौन कौन आवेदन कर सकता है, कब से आवेदन शुरू होंगे, सारी संपूर्ण जानकारी हम आगे चलते हैं। वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा, जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और ऐसी ही वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ, नॉलेज से भरपूर या विज्ञप्ति जो बेरोजगारों के लिए कुछ भी अपडेशन होता है वो मैं करता रहता हूँ इस चैनल पे, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और चलते हैं आगे। देखिए, कल सात सात दो हजार तेईस, सात सात दो हजार तेईस आपको पता होगा महेंद्र सिंह धोनी का बर्थडे आता है। इस दिन हमारे राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर ने विज्ञप्ति निकाली है। वो विज्ञप्ति है संगणक कंप्यूटर की भर्ती, वो है पाँच सौ तिरासी पोस्टों पर। ये देखिए पाँच सौ तिरासी पोस्ट, जिसमें पाँच सौ बारह पोस्ट तो आपके गैर अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र की है इकहत्तर पोस्ट, तो टोटल मिला के पाँच सौ तिरासी जो है आपके पोस्ट हैं। तो सबको पता है कि भर्ती किस तरह से आवेदन किया जाता है। एसएसओ पे आपको जाना है, एसएसओ पे जाने के बाद आपको रिक्रूटमेंट पोर्टल पे जाना है, उसके बाद आपको वहाँ पे आवेदन करना है। तो चलिए हम आगे चलते हैं आगे की जानकारी के लिए। तो ये जो है कैटेगरी वाइज भर्ती है, 512 पद आपके नॉन टीएसपी क्षेत्र के हैं। नॉन टीएसपी क्षेत्र के 512 पद है, जिसमें एक सौ उनतीस तो आपके जनरल कैटेगरी के हैं, एससी कैटेगरी के सत्तावन पद हैं और एसटी कैटेगरी के तियालीस पद हैं, ओबीसी के पिचहत्तर पद हैं, अति पिछड़ा वर्ग के अट्ठारह पद हैं और ईडब्ल्यूएस के छत्तीस पद हैं। इसमें आपको मैं बताऊं कि बारह परसेंट, बारह, साढ़े बारह परसेंट जो आरक्षण है वो विभागीय कर्मचारी को मिला हुआ है। विभागीय कर्मचारी मतलब होते हैं, विभागीय कर्मचारी का मतलब है जो कि इस विभाग में पहले से ही कार्यरत हैं। इस विभाग में कौन सा विभाग, जो कि आपके है ना आर्थिक और सांख्यिकी विभाग राजस्थान, आर्थिक सांख्यिकी विभाग में जो भी कर्मचारी पहले से कार्यरत है उनको साढ़े बारह परसेंट रिजर्वेशन दिया गया है। तो इस चीज का आप विशेष ध्यान रखना कि कोई भी मंत्रालय कर्मचारी हो, तो वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है। इस आरक्षण को केवल जो विभाग में काम करने वाले कर्मचारी हैं वो ही इस पे ओके करें। फिर बाद में संशोधन की आवश्यकता पड़ेगी, फिर बाद में आप परेशान होते रहेंगे कि हमने तो विभाग के कर्मचारी हैं तो और अदर डिपार्टमेंट नहीं, केवल आर्थिक और सांख्यिकी विभाग का जो डिपार्टमेंट है उसमें जो काम कर रहे मंत्रालय कर्मचारी, उनके लिए चौंसठ सीटें वैकेंट हैं, उनके लिए रिजर्व हैं। तो इसके अंदर ये सारी चीज़ें हैं। तो ये देखिए कि 512 पद हैं नॉन टीएसपी, जिसमें चौंसठ पद भी शामिल है। उसके बाद आपको इतनी बड़ी भर्ती नहीं देखने को मिलने वाली संगणक की, क्योंकि इससे पहले भी भर्ती हो चुकी है। तो इस तरह से ये कैटेगरी क्लासिफिकेशन किया हुआ है। आगे देखते हैं हम कि इसकी सैलरी कितनी होती है। वेतन मान की बात करते हैं तो वेतन मान है लेवल एट। लेवल एट मतलब हो गया आपके 2800 ग्रेड, 2800 ग्रेड पे, 2800 ग्रेड पे पे सैलरी होती है इसकी, बहुत ही सही सैलरी है। और इसके अंदर देखो साफ साफ लिखा हुआ है कि राज्य सरकार द्वारा सातवें वेतन आयोग के अनुसार संगणक का वेतनमान pay matrix level eight, L eight, L eight निर्धारित है। परिवीक्षा काल में मासिक नियत पारिश्रमिक राज्य सरकार के आदेश अनुसार होगा। मतलब दो साल तक जो आपका प्रोविजन चलेगा उसमें जो निश्चित फिक्स पेमेंट मिलता है वो आपको मिलेगा। तो फिक्स पेमेंट मेरे हिसाब से लगभग सोलह हजार के समथिंग आपको मिलने वाला है दो साल तक। अब इसमें योग्य कौन कौन है, बहुत सारा, बहुत सारे बच्चों की यही जो चीज़ है कि योग्यता क्या है इसकी तो समझ में नहीं आ रही, ये बहुत डाउट है। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा कि क्या योग्यता है। स्पष्ट मतलब अच्छी बात है कि जिसको समझ में आ रही है, जिसको नहीं समझ में आ रही है उसके लिए मैं बता दूं कि इसमें कुछ नहीं है। इसमें देखो साफ लिखा, किसी भी यूनिवर्सिटी से गणित या सांख्यिकी या इकोनॉमिक्स में एक विषय के साथ ग्रेजुएशन किया, मतलब ग्रेजुएशन में गणित होना चाहिए, सांख्यिकी या इकोनॉमिक्स ये होना चाहिए या तो, है ना, या कोलकाता द्वारा पार्ट एबीसी का प्रमाण पत्र, ये अपने राजस्थान की बात कर रहे हैं ना, ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट का हो गया। इलेक्ट्रॉनिक विभाग भारत सरकार के नियंत्रित D O E A C C द्वारा संचालित ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए। कंप्यूटर का होता है, कंप्यूटर में अगर आपके पास ओ लेवल का सर्टिफिकेट है तो वह आप आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। ये दिल्ली में, दिल्ली द्वारा जो कंप्यूटर संकल्पना प्रमाण पत्र है उसका नाम है N I E L I T, तो ये वाला प्रमाण पत्र होना चाहिए, या फिर, या फिर क्या होना चाहिए, इनमें से कोई एक चीज होनी चाहिए, या फिर व्यवसायिक प्रशिक्षण स्कीम में राष्ट्र, राष्ट्रीय राज्य परिषद के आयोजित कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग सहायक, है ना, ये वाला कोई सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास। या फिर आपको मैं बात बताऊं, किसी भी यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर विज्ञान एप्लीकेशन में डिग्री या डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए, मतलब बीएस जो होता है ना आपके बीसीए करते हैं, ये होना चाहिए बेसिक जो आपके बैचलर कंप्यूटर एप्लीकेशन बीसीए होता है ना कोर्स, वो होना चाहिए। या फिर है ना, या फिर क्या होना चाहिए आपके हाँ, एक ये है कि इसमें माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जो है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से आपने ट्वेल्थ पास की है तो ट्वेल्थ के अंदर आपको क्या है कि ट्वेल्थ के अंदर आपके पास जैसे आपने, आपके पास है आपके कॉमर्स सब्जेक्ट है, ठीक है, या फिर आपके पास आपके आर्ट्स सब्जेक्ट है, तो बीकॉम वाले जो कॉमर्स वाले बच्चे हैं उनको पता होगा कि यहाँ पे कंप्यूटर एप्लीकेशन का एक सब्जेक्ट होता है। अगर कंप्यूटर के एप्लीकेशन आपके सब्जेक्ट था ट्वेल्थ क्लास में तो आप इसको फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेल्थ में भी यही होता है, यही वाला सब्जेक्ट कंप्यूटर एप्लीकेशन जो है आपके आर्ट्स में भी पढ़ाया जाता है। जैसे मैंने पढ़ा था ट्वेल्थ में, तो ट्वेल्थ में ये पढ़ा था सब्जेक्ट, तो आपके कंप्यूटर एप्लीकेशन सब्जेक्ट होना चाहिए। मार्कशीट में देख लेना, मार्कशीट में देख लेना कि मार्कशीट में आपके कंप्यूटर एप्लीकेशन है या नहीं है, है ना। तो मार्कशीट में होगा और बिल्कुल मैंने बिल्कुल आ, ये पढ़ा था तो मैं इसका आवेदन कर सकता हूँ। जिसने भी ये आर्ट्स में अगर ये ट्वेल्थ क्लास में कंप्यूटर एप्लीकेशन पढ़ा है तो वो भी इसके लिए एलिजिबल है, है ना। अब पॉलिटेक्निक संस्था द्वारा कंप्यूटर विज्ञान का डिप्लोमा होना चाहिए, ये है जो सामान्य आपकी जानकारी है। एक ये है कि देवनागरी लिपि में हिंदी कार्य करने हेतु राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। अब इसमें देखो लास्ट में क्या लिखा हुआ है, सबसे मेन बात, सबसे मेन बात इन्होंने लास्ट में लिखी है कि 40% मार्क्स तो आप लोगों के आने ही चाहिए। क्या होगा कि 100 नंबर का पेपर होगा जिसमें 40% मार्क्स आपके आने चाहिए, नहीं तो आप फेल कर दिए जाओगे, ठीक है। तो ये है इसमें आपके पात्रता और शैक्षणिक योग्यता। अब आगे चलते हैं कि कब से क्या फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं इसके। तो इसमें लिखा हुआ है साफ कि आपके ई मित्र कियोस्क के माध्यम से 12 जुलाई 2023 से 10 अगस्त 2023 तक ऑनलाइन आवेदन लिए जा रहे हैं और ऑनलाइन आवेदन लिए जा रहे हैं तो 12 जुलाई 2023 से लेके 2000 मतलब आपके 10 अगस्त 2023 तक ऑनलाइन आवेदन लिए जा रहे हैं। परीक्षा का आयोजन जो है, परीक्षा की संभावित तिथि दी यहाँ दे दी गई है कि 14 अक्टूबर 2023 संभावित है ये, हो सकता है ये आगे बढ़ जाए, हो सकता है देखो 80% चांस है कि एग्जाम यहीं पे हो जाएगा, 80% चांस है। अगर नहीं होता है तो ये 20% चांस है कि आगे हो जाए, लेकिन चांस यही है कि 80% कि यहाँ पे एग्जाम हो जाएगा, क्योंकि आपने देखा होगा कि कर्मचारी चयन आयोग ने कैलेंडर डाल दिया है पूरे साल का, उसमें 14 अक्टूबर संगणक के लिए एग्जाम की तिथि तय कर दी है, ठीक है। तो आप एग्जाम में बिल्कुल टाइम नहीं है, जुलाई अगस्त तक FORM भरे जाएँगे, सितंबर आपके पास बचेगा, अक्टूबर बचेगा, इसलिए आज से तैयारी कर लेना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। सिलेबस हम देख लेते हैं कि क्या स्कीम है इसकी, परीक्षा का पाठ्यक्रम। इसमें देखो क्या होगा कि टोटल मिला के दो घंटे का पेपर है। पेपर कितने घंटे का? दो घंटे का पेपर है। इसमें आपके तीस सौ क्वेश्चन आने हैं टोटल, एक क्वेश्चन एक नंबर का है, ठीक है। तीस क्वेश्चन तो आपके जीके के आएँगे। जीके में क्या आएगा आपके राजस्थान, राजस्थान में क्या, राजस्थान का आपके आर्ट एंड कल्चर, ठीक है, राजस्थान की आपके हिस्ट्री हो गई।
और राजस्थान की आपके जियोग्राफी हो गई और आपके करंट अफेयर। ये तो तीन से चार सब्जेक्ट आपके आने वाले हैं, ये आपके तीस नंबर मतलब तीस क्वेश्चन आने वाले हैं सीधे सीधे। पार्ट बी एक ही पेपर में पार्ट दूसरा पार्ट होगा जिसमें स्टैटिक्स, इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स होंगे, जिसके सत्तर क्वेश्चन होंगे। एक क्वेश्चन एक नंबर का तो सत्तर नंबर के ये हो गए, तीस नंबर का ये, इस तरह से सौ नंबर का आपका पेपर होगा, सौ क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि एक बट्टा तीन नेगेटिव मार्किंग होगी, है ना। और क्वालिफाइंग जो मार्क्स हैं वो चालीस परसेंट रखे गए हैं, ठीक है। पेपर का स्तर जो होगा स्नातक स्तर का होगा, ये आपके बातें रखी गई हैं। सिलेबस के लिए आप विज्ञप्ति में नीचे देखेंगे तो सिलेबस भी आपको दिख जाएगा, तो आप वहां से सिलेबस देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और कंप्यूटर की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। तो ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। अपडेट बने रहने के लिए बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। ठीक है, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।